हेलो फ्रेंड्स कैसे हो आप सब उमीद करते हैं आप सब अच्छे होंगे वेलकम बैक टू ऐसे एस क्रेटर ग्रूप आज दोस्तों इस वीडियो के इंदर में आपको शुकाने जा रहा हूं कि हम डैमेंशन कैसी क्रेट करते हैं जैसी के आप यहाँ पर देख सकते हो यहाँ पर मैंने मल्टीपल साइज की डैमेंशन ने रखी है सबसे पहला जो साइज है यहाँ पर यह फिर उसके बाद यहाँ पर यह पर यहुद्ध बिल्कु समाल साइज है और उसके लवा मैंने यहाँ पर इन डैमेंशन का कलर भी चेंज कर रख है तो चलिए शीखते हैं आज इस वीडियो के अंदर dimension create करना अलग-अलग size और color के अंदर उससे पहले दोस्तों आप सबसे request है कि अगर आपको हमारी वीडियो पसेंद आती तो प्लीज आप हमारे चैनल को subscribe कीजी हमारी वीडियो को like कीजी और उन्हें अपनी दोस्तों के साथ share कीजिए ताकि मैं आपके ल New Layer एक और create कर लिए और इसका rename लेता हम dimension two अब यहां पर dimension two का का जो color है वह हम यहायं मजenda करके से мदने अऊदर कर लेते हैं उसके बाद हम यहां पर layer पैनल को हाइड करलेते हैं और यहां पर drop-down میں से dimension one select कर create कर लेते हैं सबसे पहले हम standard dimension style की setting change कर लेते हैं तो इसके अंदर dimension scale overall यहाँ पर 50 कर लेते हैं enter करेंगे उसके बाद हम यहाँ पर primary unit में decimal किजिए architectural कर लेते हैं और यहाँ पर dimension precision 0 feet 0 inch कर लेते हैं और यहाँ पर decimal spreader अगर यहाँ पर comma है तो आप यहाँ पर dot का use कर सकते हूँ अब उसके बाद हम यहाँ पर इसकी copy create कर लेते हैं तो यहाँ पर right click करेंगे copy करेंगे और यहाँ पर right click करेंगे दुबारा paste कर देंगे यहाँ पर copy but keep both file के उपर click करना है और यहाँ पर rename कर लेते हैं यहाँ पर dimension 1 और यहाँ पर इसका overall scale change कर लेते हैं 30 और उसके बाद हम यहाँ पर click करेंगे और फिर यहाँ पर right click करेंगे copy करेंगे और यहाँ पर दुबारा हम paste कर देंगे copy what की both file के उपर click करेंगे और यहाँ पर इसका rename कर लेते हैं dimension 2 और इसका overall scale change कर लेते हैं हम यहाँ पर 15 click करेंगे अब यहाँ पर इसको close कर लेंगे तो अभी यहाँ पर हमारा default dimension style standard set है अगर आपको यह change करना है तो आप यहाँ से भी change कर सकते हो आप simply यहाँ पर right click कीजी और यहाँ पर जो भी dimension style आपको select करना है वो आप यहाँ से select कर सकते हो अभी हम यहाँ पर standard ही set रखेंगे उसके बाद हम यहाँ पर dimension command ले लेते हैं और यहाँ पर जितनी भी हमारी outer wall की dimension है वो हम यहाँ पर show कर लेंगे तो मैं यहाँ पर यह wall select कर लेता हूँ और यहाँ पर यह click कर लेता हूँ उसके बाद यहाँ पर यह wall select करेंगे और यहाँ पर यह click कर लेंगे उसके बाद यहाँ पर यह wall select करेंगे यह हमारा vertical direction में है और यहाँ पर यह horizontal direction में है अगर आप यहाँ पर dimension text को rotate करना चारे हो तो वो भी आप easily कर सकते हो यहाँ पर escape के दवाईए यहाँ पर quad menu को on कर लीजिए और यहाँ पर जब आप quad menu के अंदर जाओगे तो यहाँ पर एक option हमारे पास rotate dimension text इसके उपर क्लिक करेंगे और फिर यहाँ पर angle of rotation हम 90 दे देते हैं तो यह हमारा text यहाँ पर rotate हो जाएगा अब उसके बाद हम यहाँ पर dimension style change कर लेते हैं तो हम यहाँ पर standard कीजिए dimension style 1 select करेंगे और यहाँ पर हम linear dimension select कर लेते हैं और यहाँ पर यह सभी dimension अब यहाँ पर create कर लेंगे तो मैं यहाँ पर zoom कर लेता हूँ first point यह दे देता हूँ second point मैं यहाँ पर यह दे देता हूँ और यहाँ पर यह क्लिक कर लेंगे इसी तरह हम बाकि यह सभी dimension शो कर लेंगे space bar दबाएंगे दोबारा कमार्ट रिपेट करने के लिए तो यह सब है नियाँ यहांपर सलीं तो यही इंड आ हैं जो जो नियस्शन को यहांपर स्कते हों आब नेच्ट हम यहाँ West लियर चेंज कर लेते हैं यहां पर दोबारा लीने में सिलेट कर लेंगे फर्स्ट पैंट यहां और रिपार्न कीजन्द यह देदेंगे यहां पर यह हमयरी डामेंजन टू सिक्सेंज worst into square रिचे इस़ हमया पर इस ड़र की डामेंजन इस रोट आ संस्ट कर लेंगे और फिर यहां पर विंडो की डामेंजन इसी त्रे इस रोट कर लेंगे तो अब next मैं यहाँ पर dimension style change कर लेता हूँ, dimension 2 के ओपर click करता हूँ और यहाँ पर हम जो small dimension है वो इस dimension के थुरू represent कर सकते हैं तो जैसे मैं यहाँ पर linear dimension दुबारा ले लेता हूँ, first point यह ले लेता हूँ, second point यह और फिर यहाँ पर यह click और दुबारा हम यहाँ पर enter कर लेंगे और यहाँ पर first point यह select कर लेते हैं, second point यह दुबारा linear dimension कर लेंगे, first point यह, second point यह ओके फ्रेंड्स, इस तरह से हम इस floor design के dimension show करते हैं I hope आपको यह small house design पसंद आया होगा और दोस्तों अगर आपको यह वीडियो पसंद आयी, तो please आप हमारे चैनल को subscribe कीजिए हमारे वीडियोस को like कीजिए और उन्हें अपने दोस्तों के साथ share कीजिए ताकि मापके लिए डहर सारी नए वीडियोस लेक्या तरूं Thank you so much, don't worry, be happy, keep smiling forever, tata bababai